हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल फूड एंड फिटनेस मैं हूँ कीरन आज की इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे संस्क्रीन के बारे में संस्क्रीन के बारे में आप कितना जानते हैं क्या संस्क्रीन लोशन हर एक को लगाना चाहिए इससे बहले इंपो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा तो फ्रेंड्स बात चाहे गर्मी की हो या सर्दी के मोसम की स्किन को श्रक्षित रखने के लिए संस्क्रीन क्रीम का लोशन या जिगर हमेशा होता है इनका काम सूरज की fine lines, skin का फटना, रंगत पर असर होने का एहम कारण है UV किरने तो friends आईए जानते हैं इनसे बचाव के लिए उपयोगी संस्क्रीन लोशन वे क्रीम के बारे में SPF यानी sun protection factor की मात्रा संस्क्रीन लोशन का चुनाव करते समय उसमें मुझूद sun protection factor यानी SPF की मात्रा की सही जानकरी होना जरूरी है कई skin expert की माने तो कम से कम SPF 15 की मात्रा वाला लोशन बहतर रहता है लेकिन बहुत गर्मी और परदूशन के दुरान SPF 15 से 30 वाले sunscreen लोशन अधिक प्रभावी होते हैं SPF की मात्रा जितनी अधिक होगी skin को UV किनों से होने वाला नुकसान उतना ही कम होगा Sunscreen wear sun block में अंदर सूरज की ultra violet किन्ने skin के लिए काफी खतरनाख होती हैं ये लंबे समय तक skin पर असर छोड़ती हैं Sunscreen lotion या क्रीम का काम skin को किनों से मामूली रूप से filter करने का होता है वहीं यदि बात करें sun block कॉस्मेटिक की तो उनमें जिंक ऑक्साड पाया जाता है जो हर तरह की किनों से बचाव करता है Sunscreen skin के according लगाएं Skin के प्रकार के अनुसार वो यदि इस पारे में नहीं पता तो Dermatologist से इसकी जानकारी लेकर सही sunscreen lotion या क्रीम को चुनना चाहिए क्योंकि यदि इसे लगाने के बाद skin चिपचिपी लगे तो हो सकता है कि यह आपकी skin के लिए नहीं है तो फ्रेंड्स आईए जानते हैं इसे कैसे पहचाने Normal skin Normal skin टाइप वालों की तवचा से आम तोर पर ओयल नहीं निकलता और skin साफ है चमकता नजर आती है ऐसे में cream best sunblock को चुना जा सकता है Dry skin वहीं आपकी skin यदि dry है तो Moisturizer best sunscreen का use बहतर साबित हो सकता है आप skin पर Moisturizer लगाने के बाद sunscreen लगा सकते हैं Oily skin जिनकी तवचा oily होती है उन्हें कील मुहासों की समस्या अधिक होती है ऐसे में उन्हें oil free sunscreen lotion या cream का use करना चाहिए Oily skin पर gel या Equa best SPF formulation वाले sunscreen का इस्तिमाल बहतर होता है इसका कारण इसके use से skin को मिलने वाली ठंडक है Skin के लिए tips Sunscreen lotion लगाने के बाद भी यदि skin पर पसीना या चिप चिपाहट होतो इसके साथ Lacto, Calamine को use में ले सकते हैं यदि धूप तेज है और पसीने के कारण SPF युक्त Sunscreen का असर कम हो जाता है तो अगली बार से Sunscreen lotion या cream की मोटी पर चेहरे पर लगाएं Friends, आज मैंने आपको बताई है Sunscreen के बारे में पूरी जान करी अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा आकि मेरी और भी आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो के बारे में आपको अपडेट मिले Eat Healthy, Stay Fit, Live Happily, Bye Bye